आप सभी को राधे राधे। आज है 22 नवंबर और 22 नवंबर 2021 के haryana current affair इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। अगर आप Star IQ YouTube channel पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिएगा इन पर्टिकुलर वीडियोस को। और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के अलावा अगर इस पर्टिकुलर लेक्चर का पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप मेरे Telegram channel Star IQ Education को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। चलिए जाते हैं आगे। अगर आप मुझसे Unacademy पे पढ़ना चाहते हो तो उसी टेलीग्राम चैनल पे मेरी Unacademy की क्लासेस का लिंक मिलेगा। हर क्लास फ्री में देखने के लिए Unacademy पे आप लोग मेरा unlock code star I Q use कर सकते हो। इस कोड का यूज़ करके आपको कोई भी कोर्स परचेज करना होगा तो टेन परसेंटेज का डिस्काउंट भी मिलेगा। दोस्तों, कल आपसे सवाल किया, उसका सही जवाब क्या होगा कि हरियाणा के किस जिले के वैभव गुलाटी ने पैंतीसवीं हरियाणा स्टेट स्पीड रोलर प्रतियोगिता में तीन स्वर्ण पदक जीते हैं? तो इसका सही आंसर करनाल था, यानी कि डी वाला ऑप्शन इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक था। आज का पहला क्वेश्चन है कि हरियाणा के किस पूर्व सरपंच पर बनी केंद्रीय डॉक्यूमेंट्री फिल्म सनराइज को दुबई एक्सपो के लिए चुना गया है? शायद अगर आप लोग मुझसे रेगुलर करंट अफेयर पढ़ते हैं तो आप लोगों को ये आंसर अच्छे से आता होगा। सनराइज फिल्म मुझे याद है जहाँ तक कि मैंने इसे पिछले साल करंट अफेयर के एमसीक्यू में पढ़ाया था। सनराइज मूवी जो है वो सुनील जागलान के जीवन, उन्होंने ही इस मूवी को जो है ना बनाया है। जींद जिले के गांव बीबीपुर के पूर्व सरपंच रह चुके हैं सुनील जागलान, और ये जो है ना इन्होंने केंद्रीय डॉक्यूमेंट्री फिल्म सनराइज को दुबई एक्सपो के लिए चुना गया है इसका, ठीक है ना। और इस मूवी का जो प्रीमियर है ना वो 26 नवंबर को होने वाला है दुबई के अंदर। सुनील जागलान के सरपंच पद से जो है महिला सशक्तिकरण की यात्रा से लेके राष्ट्रपति द्वारा गोद लिए गांवों में उनके Bibipur model of women empowerment and village development तक हर कामों को दिखाया गया है इस मूवी के अंदर। मतलब सुनील जागलान के पूरे के पूरे कार्य को इस मूवी के अंदर दिखाया गया है कि कैसे एक गांव को बेस्ट विलेज जो है बनाया जा सकता है। इसके अलावा जो सुनील जागलान द्वारा खाप पंचायत में महिलाओं को शामिल करने का संघर्ष, मेवात में किए जा रहे महिला सशक्तिकरण को विशेष तौर पे दिखाया गया। सनराइज जो मूवी है इसको डायरेक्ट किया है विभा बख्शी ने। ये भी बात आपको याद रख लेनी है, आपसे पूछा जा सकता है कि डायरेक्ट किसने किया है, विभा बख्शी। अच्छा, इससे पहले इन्होंने ना निर्भया केस पे आधारित एक फिल्म बनी थी डॉटर ऑफ मदर इंडिया, इसके लिए भी इनको कई राष्ट्रीय अवार्ड मिल चुके हैं विभा बख्शी को। और इन्होंने भी अभी बनाई है ये मूवी। अच्छा, एक बात और इंपॉर्टेंट है आपको बताऊं तो सुनील जागलान का एक सेल्फी विद डॉटर फाउंडेशन जो है ना वो भी बहुत अच्छा चल रहा है। मतलब ये इसके निदेशक हैं और इसको इसी साल 9 जून 2021 को नेपाल के अंदर भी अपनाया गया। एक्चुअली इसे 9 जून 2015 में मनाया स्टार्ट किया गया था। 9 जून को हर साल सेल्फी विद डॉटर डे मनाया जाता है और सेल्फी विद डॉटर की जो ब्रांड एम्बेसडर है उसका नाम अवनी अग्रवाल है। एक छोटी सी बच्ची है 10वीं 11वीं में पढ़ने वाली और ये करनाल ज़िले की रहने वाली है, ये भी आप लोग याद रख लेना। और सुनील जागलान ने इसके अलावा और बहुत सारे काम, जैसे महिलाओं को उनके अधिकार के लिए जो है, जैसे एग्जांपल से घर में कोई 2 या 3 बेटी होती, तीसरी बेटी के नाम पे घर की तख्ती या नेम प्लेट टाइप से। और एक बात और है कि गुरुग्राम व मेवात के गोद लिए गए 100 गाँवों में भी सुनील जागलान द्वारा बनाया गया model of women empowerment and village development लागू किया हुआ है अभी वर्तमान में। इन्होंने ही लाडो पुस्तकालय तैयार करवाए हैं सुनील जागलान ने ही। घूंघट कुप्रथा को समाप्त किया। वैसे आपको मैं बताऊं, हरियाणा के अंदर घूंघट के विरुद्ध अभियान चलाने वाली पहली पंचायत है चौसाला, ठीक है ना, ये याद रखिएगा चौसाला। और ये चौसाला जो है ना, ये पड़ता है कैथल के अंदर। ये आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों में से एक है जो ज़रूर याद रख लेना है, ठीक है। तो चलिए थोड़ा आगे जाते हैं हम लोग और अगला क्वेश्चन हमारा है कि हाल ही में राज्य स्तर पर कितने करोड़ रिकॉर्ड को स्कैन कर डिजिटलाइज किया गया है? कितने करोड़ रिकॉर्ड को स्कैन किया गया और उसको आ, स्कैन करके डिजिटलाइज कर दिया गया, तो ये रिकॉर्ड है साढ़े अट्ठारह करोड़, यानी कि बी वाला ऑप्शन इसका सही है। हमारे हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और डिजिटल इंडिया मिशन के तहत हरियाणा प्रदेश के राजस्व रिकॉर्ड को डिजिटलाइज कर जनता की भलाई के लिए एक काम किया, ऐतिहासिक कदम उठाया। सभी जिलों के साढ़े अट्ठारह करोड़ रिकॉर्ड को स्कैन कर डिजिटलाइज कर दिया। बहुत गजब की बात है। आप लोगों को जो है एक ये भी याद रखना है कि हरियाणा राज्य का सभी पंचायतों का रिकॉर्ड ऑनलाइन करने वाला प्रथम ब्लॉक हरियाणा का कौन सा है? वो है हरियाणा का प्रथम ब्लॉक रानिया, ठीक है ना। रानिया कहाँ पड़ता है? हरियाणा रानिया पड़ता है सिरसा के अंदर। ये तो कई बार क्वेश्चन एग्जाम में आया ही आया है, ठीक है ना। और सारा डेटा ऑनलाइन हो गया। जैसे 21 नवंबर को वर्चुअल मीटिंग के माध्यम से हरियाणा के 22 जिलों में बने आधुनिक अभिलेख कक्ष, जिसको मॉडर्न रेवेन्यू रिकॉर्ड कहते हैं, उनका लोकार्पण किया। हरियाणा में पहला मॉडर्न रेवेन्यू रिकॉर्ड रूम जो है कैथल में 24 जून 2017 को पायलट प्रोजेक्ट के रूप में खुला था और 25 दिसंबर 2019 को सुशासन दिवस के अवसर पर हरियाणा के हर एक ज़िले के अंदर मॉडर्न रेवेन्यू रिकॉर्ड रूम की जो है वो शुरुआत की गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा है कि हाल ही में राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान द्वारा तैयार तकनीक का उपयोग करके एक गाय कितने बछड़ों का उत्पादन जो है वो कर सकेगी? तो एक गाय 80 से ज़्यादा बछड़ों का उत्पादन कर सकेगी, यानी कि बी वाला ऑप्शन है इस, इस सवाल का ठीक है।
आमतौर पर एक गाय से हम उसके जीवन काल में पाँच से आठ बछड़े ही प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन एक नई टेक्निक है O P U I V Y F, ठीक है ना, आई वी एफ एक टेक्निक है। इस टेक्निक का अगर उपयोग किया जाए तो 50 से 80 और बल्कि 80 से अधिक जो है ना वो बछड़ों का उत्पादन किया जा सकेगा। 50 से 80 तो अमूमन है ही है। अच्छा, कौन कौन सी नस्ल है, जैसे गिर है, साहीवाल है, लाल सिंधी है, जैसे बेहतर स्वदेशी जर्म प्लाज्म को गुणा करने में सबसे अच्छी तकनीक में है ये। और इसके अलावा पृथक वीर्य सेक्स सीमेन जो है ना, इसके उपयोग से भी एक टेक्निक को उपयोग किया जा सकेगा। और अनुसूचित जाति उपयोजना के तहत अनुसूचित जाति के लाभार्थी को इसमें महत्वपूर्ण योगदान भी दिया जाएगा भारत सरकार की तरफ से। करनाल का जो अनुसंधान है इस पर रिसर्च भी कर रहा है वर्तमान में। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। हरियाणा के अंदर 11 से 20 नवंबर तक 10 दिन का अंडाणु पिकअप इन विट्रो फर्टिलाइजेशन तकनीक पर व्यवहारिक प्रशिक्षण और उप महानिदेशक डॉक्टर एम एल मदान भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद नई दिल्ली के द्वारा जो है ना एक आपका शोधकर्ताओं का एक सम्मेलन जो है ना वो संपन्न किया गया। अच्छा, आप नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट के बारे में कई बार पूछा जाता है, इसकी स्थापना कब हुई? 1955 और डॉक्टर एम एस चौहान जो है ना इसके डायरेक्टर हैं। हाल ही में किस योजना के तहत हरियाणा में सभी वर्गों के छात्रों को 10वीं कक्षा उपरांत छात्रवृत्ति प्रदान करने का फैसला किया गया है? तो इस सवाल का जो सही आंसर है वो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर मेधावी छात्र योजना, यानी कि डी ऑप्शन सही रहेगा। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर महा मेधावी छात्र जो संशोधन योजना है इसके साथ अनुसूचित जाति, जनजाति, घुमंतु जाति, पिछड़े वर्ग, इसके साथ साथ बाकी जितने भी वर्ग बच गए इनके छात्रों को 10वीं कक्षा के बाद में स्कॉलरशिप देने की जो है ना वो घोषणा की गई है। ठीक है, अगला सवाल हमारा क्या होगा, बस इसमें वो नंबर वाला क्राइटेरिया है, ये तो देख लेना कि 10वीं कक्षा में अनुसूचित जाति और पिछड़ा वर्ग के छात्र द्वारा 60% ग्रामीण और 70% शहरी अगर नंबर लेके आते हैं, ठीक है, और पिछड़ा वर्ग बी के जो है 75% और 80% शहरी लेते हैं, और 11वीं व सभी डिप्लोमा कोर्स के प्रथम वर्ष दाखिला लेने पर 8000 रुपये दिए जाते हैं इन्हें। हरियाणा सरकार ने श्रमिकों की सुविधा के लिए कौन सा मिशन स्टार्ट किया है? श्रमिकों की सुविधा के लिए हरियाणा सरकार ने श्रमिक पंजीकरण मिशन स्टार्ट किया है, यानी कि सवाल का बी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक रहेगा। श्रमिकों को जानलेवा हादसों का खतरा लगभग बना ही रहता है, कई बार उनके हाथ टूट जाते हैं, कई बार पैर टूट जाता है, कई बार रीढ़ की हड्डी टूटती है, शरीर का आधा हिस्सा काम करना रुक जाता है। तो ऐसों के लिए जो है ना बीमे की सुविधा या प्रशासनिक योजनाओं के लिए एक रजिस्टर्ड पोर्टल तैयार किया है सरकार ने, ठीक है। और इनके लिए लगभग जो है ना श्रमिकों के लिए कुशल है, अर्ध कुशल है, अकुशल है, टेक्नीशियन, क्लर्क, ऐसे टोटल 156 कैटेगरी बनाई है हरियाणा ने।
अगला सवाल हमारा है कि हरियाणा में अब जीआईएस लैब की संख्या जो है कितनी हो गई है? तो हरियाणा राज्य के अंदर जीआईएस लैब यानी कि geographic information system lab total हो गई है पंद्रह, यानी कि बी ऑप्शन जो है इस सवाल का ठीक है। हरियाणा अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र हरसेक द्वारा ग्यारह जिलों में भौगोलिक सूचना प्रणाली प्रयोगशाला यानी कि ज्योग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम लैब की संख्या टोटल पंद्रह हो गई है। अंबाला, कुरुक्षेत्र, करनाल, यमुनानगर, पानीपत, सोनीपत, रेवाड़ी, नूंह, भिवानी, फतेहाबाद और पलवल में ये लैब बनाई गई है। इन सभी जिलों के अंदर ये लैब जो है बनाई गई है ताकि हरियाणा के अंदर सैटेलाइट के माध्यम से सारा डेटा इकट्ठा किया जा सके, कौन सी परियोजना कहाँ पे चल रही है इसकी के लिए। हरियाणा की किस बेटी को भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तानी मिली है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका सही आंसर रहेगा सविता पूनिया। एशियाई हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी दक्षिण कोरिया के डोंगाई में पाँच दिसंबर से बारह दिसंबर तक होने वाली है। इसमें सिरसा जिले की जोधका गांव की एक बेटी है जिसका नाम है सविता पूनिया, जो कि गोलकीपर है एक्चुअली। हिसार की उदिता और सोनिया का भी इस टीम के अंदर चयन हुआ है। गांव जोधका की मूल रूप से सविता पूनिया रहती है, भारतीय महिला हॉकी टीम की गोलकीपर है। ये है सविता पूनिया जो आपको फोटो में दिखाई दे रही है। इससे पहले रानी रामपाल थी जो कि हरियाणा के शाहाबाद की रहने वाली है। हरियाणा में पहली बार किस महिला पर्वतारोही को आर्थिक सहयोग दिया गया है? आर्थिक सहयोग दिया गया है रीना भट्टी को, यानी कि ए ऑप्शन इस सवाल का ठीक है, रीना भट्टी। ए अपराजिता सौ मिलियन स्माइल्स के तहत पर्वतारोही रीना भट्टी को हरियाणा के हिसार में अमर उजाला कार्यालय में डॉक्टर प्रियंका सोली ने एक लाख रुपए का चेक भेंट किया है और अमर उजाला की ओर से हरियाणा में पहली बार किसी महिला पर्वतारोही को आर्थिक सहयोग दिया गया है। तो ये बात आपको यहाँ से याद रखनी है। चलिए जी, इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। आपके लिए क्वेश्चन है कि हाल ही में किसे हरियाणा हैंडबॉल वेलफेयर एसोसिएशन का प्रांतीय अध्यक्ष चुना गया है? रमेश, संदीप, मोहित और विक्रमजीत। बताइए विस्तार से इसके बारे में। कल फिर हाजिर होता हूँ लेटेस्ट अपडेट के साथ में। आपको मेरे डेली करंट अफेयर का सेशन कैसा लगता है फीडबैक जरूर दीजिए। पसंद आता है तो अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिएगा आप लोग। Thank you so much.